हाय फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है Harishankar Vlogs YouTube channel में। जैसे कि आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूं, जिस वीडियो का नाम है राशन कार्ड से नाम कैसे छटाए और ration card mein Naam Kaise jode। तो उसके लिए सर्वप्रथम आपको ब्लॉक जाना होगा और क नंबर का फॉर्म नहीं, ख नंबर का फॉर्म लेना होगा। जैसे क नंबर फॉर्म हो गया नया राशन कार्ड बनाने के लिए, तो ख नंबर फॉर्म हो गया ration card mein Naam जोड़ने के लिए और नाम छटाने के लिए। तो सर्वप्रथम फॉर्म लेके आपको भरना पड़ेगा और करना क्या पड़ेगा यह भी आप लोग देख लीजिए। जिसके नाम से राशन कार्ड है, अगर आप छटाने जा रहे हैं तो जिसके नाम से राशन कार्ड है उसका आधार कार्ड होना चाहिए फोटो स्टेट, और जिसको आप हटाना चाहते हैं वहाँ से उसका फोटो आप एक बनवा के वहाँ पे लगा दीजिए। ये प्रक्रिया हो गया आपको हटाने के लिए। जिसके नाम से राशन कार्ड है उसका आप आधार कार्ड फोटो स्टेट लीजिए और जिसको हटाना चाहते हैं उसका एक फ़ोटो करवा लीजिए और उसका एक आधार कार्ड का फ़ोटो करवा लीजिए। अगर आप ration card mein Naam जोड़ना चाहते हैं तो ख नंबर फॉर्म लीजिए, उस फॉर्म को पूर्ण रूप से भरिए और जिसके नाम से राशन कार्ड है उसका एक आधार फोटोकॉपी लीजिए और जिसको आप जोड़ना चाहते हैं उसका आप एक आधार कार्ड लीजिए और उसका एक फ़ोटो लीजिए। और देखिए मैं अभी पहुंच चुका हूं अपने ब्लॉक के पास त्रिवेणीगंज में, और यहां पे देखिए मेरा फॉर्म भर के पूरा रेडी है। मैं अपना नाम जो है अपने फादर के राशन कार्ड में जुटा हुआ था वहां से छटाना चाहता हूं, मैं फिर नया राशन कार्ड बनवाऊंगा। देखिए वहां पे आपको उपेंद्र जी भी हैं। यह प्रक्रिया आपको करके आना पड़ेगा ब्लॉक, और ब्लॉक में कहीं भी कुछ आप लोग को करना नहीं है, डायरेक्टली आपको यहाँ पे लाइन लग जाना है और लाइन लग के आपको यहाँ पे 10 बजे से 3 बजे तक जमा होता है सभी ब्लॉक में। जमा करके आप रिसीविंग ले लीजिए और रिसीविंग लेने के बाद आपको देखिए अभी 2 बज रहा है, समय का लंच समय हो चुका है, 1:30 बजे लंच होता है, 2 बजे के बाद फिर काम स्टार्टिंग होता है। तो बहुत ही एक मिलान से काम किया जाता है ऑपरेटर के द्वारा। तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। देखिए फॉर्म जमा हो चुका है, थोड़ा देर में रिसीविंग मिलेगा, हम लोग आगे की ओर चलेंगे, समय भी लिखा हुआ है। तो मेरे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को फिर से दोबारा।